बॉलीवुड के शहंशाह और मेगा स्टार amitabh bachchan आज अपनी सिंपलिसिटी के लिए जाने जाते हैं। अमिताभ के हर अंदाज पर फैंस काफी फिदा रहते हैं। अमिताभ बॉलीवुड के साथ साथ टीवी पर भी जान बन गए हैं। कौन बनेगा करोड़पति शो में amitabh bachchan अपनी जिंदगी के अनसुने किस्से शेयर करके हर किसी को इंस्पायर करते रहते हैं। अब बिग बी ने कुछ ऐसा बता दिया है जिसे जानने के बाद आप भी उनके सादगी के मुरीद ही हो जाएंगे। कौन बनेगा करोड़पति में ऊंचाई फिल्म की स्टारकास्ट ने शिरकत की। वेल बोमन ईरानी, अनुपम खेर और नीना गुप्ता संग अमिताभ ने बातचीत करते हुए अपने पुराने दिनों को याद किया। तीनों स्टार्स ने ऊंचाई फिल्म की शूटिंग के दौरान अपनी मस्ती और स्पेशल मूवमेंट्स को रिकॉल किया। तब amitabh bachchan ने अपनी जिंदगी का एक दिलचस्प किस्सा भी सबके साथ शेयर किया। इस दौरान बिग बी ने बताया कि हॉस्टल के दिनों में उनके पास पैसों की कमी होती थी। उनके पास सिनेमा जाकर फिल्म देखने के भी पैसे नहीं होते थे, लेकिन उन्हें थिएटर में फिल्में देखने का इतना शौक था कि वो सिनेमा के सेक्रेटरी से रिक्वेस्ट करते थे कि वो उन्हें फिल्म देखने के लिए परमिशन दे दे। वेल इस दौरान amitabh bachchan ने ये भी कहा कि सिनेमा हॉल में फिल्म देखने के मेरे पास पैसे नहीं होते थे, ऐसे में जमीन पर बैठकर बिना टिकट लिए ही मैं फिल्में देखा करता था। अमिताभ की बात सुनकर सभी लोग हैरान रह गए। अमिताभ की सादगी ने सभी का दिल ही जीत लिया है। इसके अलावा अमिताभ ने यह भी खुलासा किया कि अनुपम खेर शानदार शोल्डर मसाज करते हैं। अनुपम ने शो में amitabh bachchan का शोल्डर मसाज भी किया। सभी दिग्गजों कलाकार ने एक दूसरे संग खूब मस्ती मजाक किया। फिल्म ऊंचाई की बात करें तो ये फिल्म चार दोस्तों की कहानी है। इसमें amitabh bachchan भी दिखाई देने वाले हैं। बिग बी के अलावा फिल्म ऊंचाई में अनुपम खेर, बोमन ईरानी और डैनी भी नजर आने वाले हैं। वेल आपको बता दें दोस्तों कि ये फिल्म 11 नवंबर को सिनेमा घरों में दस्तक देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। amitabh bachchan, बोमन ईरानी और डैनी की फिल्म ऊंचाई को डायरेक्टर सूरज बड़जात्या ने डायरेक्ट किया है। तो दोस्तों इसको लेकर क्या है आपकी राय? आप इस फिल्म को लेकर कितने एक्साइटेड हैं? साथ ही साथ amitabh bachchan के इस एक्सपीरियंस को लेकर आप क्या कहेंगे? कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।